दोस्तो अभी Google अपने एक नए टेकनोलोजी पर वर्प कर रहा है जो कि वो अपने Android फोनो में इस्तिमाल करेगा और जिसके बाद आपका फोन जो है कोई भी चुरा नहीं पाएगा कोई उसको लेकर नहीं भाग पाएगा अगर लेकर भागता है तो आप इसली उसको पकड़ करने सकते हैं दम आराम से तो आइए इसके बारे में हम देखते हैं कि क्या-क्या इसमें होगा अभी प्लेय स्टोर में एक एप है जिसको find my device करके नाम है जिसके जरीए आप अपने खोए होई device को खोज सकते हैं लेकिन इसके लिए फाले जो है उसमें आपका login करना होता है और device में भी वो आपका sign in होना चाहिए तब जाके वो खोज पाता है लेकिन आप तो जानते ही है जैसे ही चूर आपका device को चुराता है सबसे पहले वो SIM निकालके फ्रिक देता है SIM निकालते ही आपका total connectivity उसके साथ कट गई ना आपका network है उसमें और ना ही आपका internet है उसमें तो जो भी आप sign in किये हैं जो भी उसमें data entry की हो वो सारा चीज तब तक नहीं आपको access होगा जब तक कि वो internet के साथ connect नहीं हो और उसमें आपका जो ID है वो sign in नहीं हो SIM निकालके ठेकने के बाद चोर आपका mobile लेके जाएगा किसी दुकाल में और उसको पूरी तरीका से format करवा देगा जितना भी उसका operating system था वो नया लगवा देगा सारा data सारा identity उसका नया हो जागा कुछ भी उसमें नहीं रहेगा और आप find my device के जरीए कुछ भी नहीं खोज पाएगे वो सारा उसका नाता रिस्ता माई बाप माई मोशी सारा से connection उसका कट गया वो एक दम समझ लिजिए उसका भूल चुका है निमार अब आप उसको नहीं पकड़ सकते हैं नया सिम डालेगा इंज्वाए करेगा इसके बाद आप सिर्फ उसको आई माई नंबर के जर्दी है ट्रेक कर सकते हैं जिसकी उतरी आपके पास नहीं है आई माई नंबर से ट्रेकिंग सिर्फ ही पुलिस विभाग या जो भी सुरच्छा से जुड़ी गुश्चा नहीं है तो आप कुछ नहीं कर सकते हैं मनमन सोच के राजए अगर पुलिस के पास जाईएगा हजारों नखरे उसके हैं हजारों तरह के सवाल है जिसको जवाब देते देते आप ठक जाईएगा आपको लगेगा इसे अच्छा तो हम मोबाइल ही ने आखरिच सकते हैं इन चीजों को गूगल ने भी समझा और उन्हों ने सोचा कि कोई नई टेक्नोलोजी लाई जाए जो की मोबाइल के फॉर्मेट हो जाने के बाद भी काम करें वैसे तो ऐसी टेक्नोलोजी पहले से भी है माई वगरा के या सैमसंग या उमसंग का जो मोबाइल आप यूज करते हैं उसमें एमाई मेर जो उसका अपना एकाउंट है वह आप फिर से लोग इन खोजेगा कि आप इसी जो आपका मोबाइल खुलेगा लोग हो जाता है लेकिन उससे आप उसको खोज नहीं सकते हैं मोबाइल यूजलेस हो जाएगा भले ही उसके लिए उसको करने की हजारों तरीके हैं है कर लोग उसको भी तोड़ता के रख चुके है आपका पूरा का पूरा चेंज करते हैं तो इसके लिए गूगल सोच रही थी तो अभी हाल फिलाहल में इपल ने एक के एर टेक करके चीज़ लॉंज की है जो कि आप किसी भी डिवाइस के साथ करती हैं तो वह ब्लूफूथ के जरी अगल पगल का सयोग लेकर आपको अपना अतापता बता देता है उसको मोगाईल से आप एक्सेस कर सकते हैं अगर आपको अगल पगल से ज्यादा दूर है तो ब्लूफूथ टेक्नोलोजी के जरीए अपना एड़ेस शेयर कर लेता एपल के डिवाइस के साथ अपल के डिवाइस के साथ और एपल डिवाइस क्या करते हैं उसका आड़ेस आई क्लौड में इस्टोर करवा देती है इसको फाइंड माई नेटवर्क का नाम दिया गया है तो इसी टेकनोलोजी का यूज करके गूगल अपने प्लेश्टोर को कर रही है इसके बाद नया अपडेट जो आएगा इसमें ये चीजे रहेगे इसके बाद आप अपना कोई भी डिवाइस से खोते हैं या खोते के छोड़ दिवाइस आप यूज कर रहे हैं तो क्या करेगा कि अगल बगल कोई भी तरह का एंड्रोइड डिवाइस आया चाह है मेरा इड्रेस यह इस तरीका से चिलाना शुरू कर देगा या रखेगा यह नेटवर्क का इस्तवाल करकर नहीं चिलाएगा यह आपके डिवाइस के अंदर जो भी बुदूटूट टेकनोलोजी हो इंफ्सी हो या इस तरीका का जो भी चीज़ो जो इंडिपेंडेंट ह जिसको वर्क करने के लिए किसी भी तरह के इंटरनेट किसी भी तरह के नेटवर्क किसी भी तरह के करेक्टिविटी की जूरूत नहीं है उसकी जरी यह अगल बगल वाले डिवाइसों को नोट करवाएगा कि मेरा एड्रेस यह है उसको इस वात से मतलब नहीं है वो चोरी ह हुआ है या नहीं हुआ इससे कोई मदब रहे हो उसकी बाइडिफोल्ट प्रॉपर्टी रहेगी इन्विर्ट प्रॉपर्टी रहेगी कि कोई भी डिवाइस अगर अगल बगल आए तो इसको अपना अड्रेस बता दे जैसे आप किसी परिवार के पास जाते हैं अगर नहीं इस्टोर में लिखवा जागा कि भाई देखो अभी हम यहां पे आए हैं यहां पर हमको यह डिवाइस मिला है यह बगल मेरे है वो एड्रेस आप अपने मोबाइल पे मैप पे गूगल मैप पे एक्सेस कर सकते हैं आपका अगर डिवाइस है आप उसको जानते हैं तो अपन अपना मोबाइल को एक्सेस कर लिए गार अब इसके साथ सवाल यह है कि इस तरीका से अगर अपडेट होता रहेगा सारे डिवाइसों का तो उसको कोई भी एक्सेस कर लिएगा अपने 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 पहले से उसको चेटब करके रखा है कि यह मेरा डिवाइस है वही उस डाटा को एक्सेस कर पाएगा यानि आपका डिवाइस जो डाट एक एड्रेस रिले किया है कि किसी और डिवाइसों के जरी है औहां ये डिवाइस लगातार अपडेट होते रहेगा एड्रेस माल लिया कि अभी किसी और डिवाइस के साथ था यहां फर से निकल गया यहां यहीं पर कोई और डिवाइस आया Android तो उसको भी एड़ेट से बताएगा और वो भी तुरत उसको अपडेट करेगा यह पूरी टेकनोलोजी अभी गूगल इस्टोर गूगल डिवलप कर रही है जो आगे के आने वाले उमीद है Android बारा में यह इन्विल्ट आएगा तो इंतजार करते हैं इस फंक्शन का मिलते हैं अगले वीडियो हैं दन्यवाद